पारिश का मौसम हर जगे चल रहा है और ऐसे मौसम में मन करता है चिट पटी भज्या खाने का तो मैं लेके आ गई हूँ आप लोगों के लिए कांदा भज्या की रेसिपी तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की विडियो तो कांदा भज्या बनाने के लिए मैं यहाँ पे ले रहे हूँ तीन मीडियम साइज अनियन और हमें इन अनियन को इस तरीके से स्लाइस कर लेना है तो हमें यह पतले ही रखने हैं अगर आप मोटे रखेंगे तो आपकी भज्या क्रिस्पी नी बनेगी और सौगी हो जाएगी तो देखिए ऐसे यह पतले रखने हैं और इन सभी के लच्छों को अच्छी से खोल लेना है हातों से इसके बाद इसमें आइड करेंगे दो से तीन चॉप्ड ग्रीन चिली तो आप तीखा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं हम कम खाते हैं तो इसलिए कम आइड कर रही हो और फ्रेश कॉरियंडर लीव्ज उसके बाद मैं इसमें डालूंगी हाफ टीस्पून ओफ रेड च अइड साल 2 टेस्ट और सभी को मैं अपने हातों से अच्छे से मिक्स कर लोगी यहां पर हमने हाथ यूस करने है, कि अट्मस यह अच्छे से मिक्स नहीं होगा तो जैसे आप लोग अपने घर में आटा गूते हैं उसी तरीके से हमें इन प्याच को अच्छे से गूतना है तो अच्छे से प्रेस करना है और सारे ही मसालों को इसमें मिक्स करना है तो थोड़ी जरी में रियलाइस करेंगे कि नमक ने अपना पानी छोड़ दिया है और इस स्टेज के बाद हम एड़ करेंगे इसमें बेसन तो बेसन भी हमें एक सार एड़नी करना है पोर्शन में आड तो पहले थोड़ा पोर्शन एड़ करेंगे और उसके बाद दो से तीन पोर्शन में अपना बेसन हम एड़ करेंगे तो इससे क्या होगा कि हमें आइडिया मिलता रहेगा कि हमें कितना बेसन एड़ करना है तो हमारी जो भजिया है वो इससे क्रिस्पी बनेंगी तो मैंने य तो अगर आपको लगेगा कि आपका बैटर बन चुका है औसे पानी आड़ करने के जरुवत नहीं है तो आप पानी आड नहीं करिए अगर आपको लगता है कि यह थोड़ से स्टिकी हो रहा है तो यू कैन एट फ्यू ड्रॉप्स ऑफ वाटर अब तलते हैं भजिया यहां पर हम ले लेंगे ओल एंड फ्लेम हमें जो रखनी है मीजियम टू हाई रखनी है हाई फ्लेम में भजिया नहीं तरनी है अदरवाइस वो जल सकती है सो मैं अपने हाथों से ही विदाओड गिविंग एनी शेप में इनको डाल रही हूं आप स्पून की मदद से भी डाल सकते हैं अगर आपने हाथ से डालने में कमफर्टेबल नहीं है फ्लेम का आपको धियान रखना है फ्लेम मीजियम ही रखनी है बिकस हाई फ्लेम में आप और भजिया के टेस्स को इनाइंस करने के लिए मैं दो से तीन ग्रीन चिली भी इसमें फ्राइ कर दी हूं तो ग्रीन चिली जबा फ्राइ करते हैं तो इसमें कट लगा लिजेगा अदर वाइस वह चटक के आपके मूँपे आज सकती हैं और अवर भजिया और रेडी और इसको थोड़ा सा और मिस्टेट पड़ा बनाने के लिए मैं इसमें चाट मसाला अट कर रही हूं सो अवर कांदा भजिया और रेडी तो इंजोई इन दिस मॉन्सून झाल